साझा बयान पर भारत को है उम्मीद। EU अड़ा यूक्रेन पर नई दिल्ली। क्या यूक्रेन के मसले को लेकर G20 देशों में आम राय बन पाएगी? क्या साझा बयान सामने आ पाएगा? यह एक ऐसा सवाल है जो इस वक्त नई दिल्ली के डिप्लोमेटिक कॉरिडोर में हर किसी के जहन में है। मानेसर में शेरपा लेवल की चौथी और आखिरी बैठक में घोषणापत्र के को लेकर खासा माथापच्ची हुई। सूत्रों की माने तो यूरोपियन यूनियन का कहना है कि यूक्रेन युद्ध उनके लिए एक अहम मसला है, इस पर बात हो। भारतीय पक्ष बात लेकर को आश्वस्त है कि आम राय कायम हो जाएगी और एक साझा घोषणापत्र भी समिट के बाद सामने आ जाएगा। हालांकि यूरोपीय यूनियन EU का रुख अलग ही है। BU ने बुधवार को साफ किया कि यूक्रेन का मसला उनकी पहली प्राथमिकता है। यूनियन में शामिल देश इस बात को स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं कि यूक्रेन के मसले पर रूस और चीन ने बाली समिट में जिन दो पैराग्राफ को स्वीकार किया था, नई दिल्ली समिट में वे उनसे भी पीछे हट रहे हैं। ये देश रूस के उस तर्क को भी नहीं मान रहे जिसके मुताबिक G20 सिर्फ एक आर्थिक समूह है और यहाँ जियोपॉलिटिकल मुद्दे उठाना ठीक नहीं। हालांकि सूत्र बताते हैं कि कई ऐसे मुद्दों पर चीन ने जहां ऐतराज जताया था, वे हट लिए गए हैं। भारतीय पक्ष घोषणापत्र कंटेंट पत्र पर प्रगति के संकेत दे रहा है। एक्सपर्ट की राय जी दो ए बाली में निकला था फॉर्मूला। यूक्रेन को लेकर आम सहमति का मसला पिछले साल इंडोनेशिया के बाली में हुए शिखर सम्मेलन में ही उठ गया था। उस वक्त भी साझा बयान पर दिक्कत आई थी। उसके बाद एक फॉर्मूला सामने निकला गया। इस समिट के नतीजे के स्वरूप बयान में दो पैराग्राफ सामने आए। इनमें कहा गया था कि संयुक्त राष्ट्र रूस के यूक्रेन पर आक्रमण की भर्त्सना करता है। इसे लेकर उस वक्त कुछ देशों ने रूस की भर्त्सना की थी। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति पुतिन से कहा था कि यह युद्ध का युग नहीं है। मूल रूप से इन्हीं तीन बातों को मिलाकर बाली पैराग्राफ सामने आ पाए थे। लेकिन भारत की एस बीस अध्यक्षता शुरू होने के बाद से ही चीन और रूस ने बाली पैराग्राफ को मानने से इनकार कर दिया। उनका कहना था कि अब जब उनके खिलाफ प्रतिबंध लगाए गए हैं और यूक्रेन को पश्चिम से सैन्य मदद मिल रही है, ऐसे में इनके मायने खत्म हो जाते हैं। तब से लेकर अब तक भारत की अध्यक्षता को लेकर यूक्रेन।